हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Meena Kanwar Himachali special पे। तो गाइस कैसे हैं आप सब, अपना हालचाल प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो ये देखिए गाइस, अभी आज मैं आपके साथ अपना मॉर्निंग का व्लॉग शेयर कर रही हूँ। तो ये है, वैसे तो ये व्लॉग थर्सडे का है, लेकिन ये मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ क्योंकि एडिट नहीं हो पा रहा था। तो देखिए गाइज़, अभी मॉर्निंग में मैंने डाल दी है राजमा की दाल। तो राजमा मैंने रात को भिगो दिए थे और अगर हम पहले भिगो देते हैं ना राजमा को तो जल्दी से उबल जाते हैं, अच्छे से पक जाते हैं। और साथ में मैंने इसमें हल्दी, नमक और थोड़ी सी मिर्च डाली है, तो इससे ना काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। जो नमक और मिर्च का जो टेस्ट है ना वो अंदर तक चला जाता है राजमा में।
हाँ जी, राम राम जी, और कैसे हैं आप सभी। तो मैं आज है आज है वीरवार और अभी सुबह का टाइम है। तो सुबह का टाइम है और मॉर्निंग रूटीन में मैंने अभी दाल लगाई हुई है चढ़ाने को, मतलब पकने को। और पशु हमारे इस टाइम सारे बाहर बन चुके हैं। मम्मी जा रहे हैं अभी काउशेड में। आज मुझे बनानी है एक स्पेशल डिश अपने किचन में और उसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो वैसे तो शायद सभी के बनती होगी वो, लेकिन आज मैं बना रही हूँ तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और देखिए यहाँ पे दाल लगाई हुई है मैंने पकने, और धूप जो है काफ़ी तेज़ आ चुकी है क्योंकि आठ बजे से ऊपर हो चुका है टाइम। तो चलिए अभी चलती हूँ मैं किचन के अंदर और वहाँ पे जाके करती हूँ अपना मॉर्निंग का काम शुरू।
तो देखिए गाइज़, यहाँ पे किचन में मैं पहुँच गई हूँ और यहाँ पे ना मैंने जो ओरिजिनल वॉइस है उसको म्यूट कर दिया है क्योंकि पीछे से ना बच्चों का शोर आ रहा था। तो आपको पता ही है कि मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। तो ये देखिए एक कटोरे में लिया हुआ है मैंने यहाँ पे ना गेहूँ का आटा लिया हुआ है और साथ में देखिए यहाँ पे थाली जो ये है प्लेट, इसमें है थोड़ी सी सौंफ है और थोड़ा सा जो नारियल का बुरादा होता है ना, डेडिकेटेड कोकोनट, वो है इसमें। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कुछ खास, क्योंकि देखिए आजकल आपको पता ही है कि कोरोना महामारी इतनी चल रही है और उसके लिए मैंने सोचा था कि चलो कुछ करती हूँ। और ये ना बहुत पुराने टाइम से करते आ रहे हैं लोग, मतलब जो हमारे पूर्वज थे। तो देखिए यहाँ कटोरे में गेहूं के आटे में मैंने ना थोड़ा सा सौंफ डाला, थोड़ी सी डेडिकेटेड कोकोनट था जो वो डाला, और बाकी जो बच गया था थोड़ा वो मैंने थाली में रखा हुआ है अलग से आटा, उसमें डाल दिया है। और अभी ये देखिए गुड़ वाला पानी जो होता है ना वो मैंने घोला हुआ था। तो गुड़ लेना है ना और उसको उबाला हुआ है पानी में, तो इससे मैं बना रही हूँ अभी इसके लिए थोड़ा पेस्ट जैसा बनाना है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ gulgule. तो gulgule हमारे तो यहाँ पे ज़्यादातर देवी माता को चढ़ाने के लिए बनाते हैं। जैसे जब कोई बीमारी आ जाती है ना तो पुराने टाइम में बनाते थे काफ़ी ज़्यादा। जैसे कोई भी बीमारी आती थी तो माता को चढ़ाने के लिए बनाते थे। तो हमारे भी यहाँ पे गाँव में पास में ही है मंदिर, तो मंदिर तो नहीं गई थी मैं, लेकिन यहीं पे मैंने घर से ही चढ़ाए थे माता को ये। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको लग गई थी घोलने और ये देखिए जो एक कटोरे में अलग से घोला है ना वो तैयार हो गया है। और अभी ये मैं बच्चों को भोग बांटना है जो खाने के लिए, ये अलग से फिर से बना रही हूँ। ये देखिए थोड़ा आपको पास से दिखाती हूँ। तो बहुत ज़्यादा इसको सख्त भी नहीं रखना है, बिल्कुल इस तरह से बनाना है जैसे कटोरे में बनाया हुआ है ना। तो ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा घोला था मैंने यहाँ पे ना अलग से ही, तो नौ बनाने हैं माता के नाम पे और पहले वही बनेंगे। तो अभी देखिए यहाँ पे मैं लग गई थी बनाने इनको और यहाँ पे ऑयल जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं था, मतलब ठीक सा गर्म ऑयल चाहिए इसके लिए, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं चाहिए, मीडियम सी फ्लेम चाहिए, नहीं तो फिर ये बाहर से सख्त हो जाते हैं और अंदर से नहीं पकते इतने अच्छे से। बाकी मैंने इसमें ना कुछ नहीं डाला है क्योंकि मैंने इसमें गरी का बुरादा डाला हुआ है ना, तो ये अच्छे होते हैं अंदर से खाने को भी। और बस यहाँ पे देखिए ये मैंने डाल दिए थे शुरू में, पहले माता के लिए नौ डाले, तो जैसे तीन पाँच सात नौ इस तरह से बनाते हैं, पुराने टाइम में करते थे। और देखिए कितनी ज़्यादा शक्ति होती थी ना पुराने टाइम में, क्या मतलब कोई भी बीमारी आती थी बुज़ुर्ग ऐसे ही कुछ मानता कर लेते थे और एकदम से वो चीज़ ठीक हो जाती थी। तो यहाँ पे देखिए माता के नाम पे मैंने पहले बना के रख लिए हैं और उसके बाद अभी बाकी की और बना लूँगी मैं। तो ये हम भोग के लिए दे सकते हैं, सभी बच्चों को परिवार में बांटने हों तो सबको दे सकते हैं। और ये वैसे आगे पीछे भी खाने के लिए बना सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर तभी बनते हैं ये जब घर में मतलब कुछ चढ़ाना हो ना किसी को। तो मैंने भी ये थोड़े माना ऐसे किया हुआ था कि हमारे यहाँ पे गांव में बहुत सारे केसेस आ गए थे इधर उधर, तो हमने ये किया था कि सब ठीक हो जाएं और ये जो है बीमारी ये हमारे यहाँ पे आ ना सके। तो माता रानी को ये चढ़ाने के लिए किया था। मम्मी ने बोला था कि पहले भी करते थे इस तरह से, और हमारे भी मेरी जो मम्मी है अपने तो वो भी करते थे, तो हर साल बनाते थे। पहले आँखों की बीमारी आती थी ना, एक हर साल आती थी, हम स्कूल जाते थे तो आँखें जो थी ना उसमें लाल हो जाती थी, मोटी मोटी हो जाती थी बच्चों की, लेकिन हमारी ऐसे कभी इतनी हुई नहीं। और हमारे पहले ही घर में मतलब बना देते थे ना मम्मी ये, तो दुर्गा माता के लिए जो भी बनते हैं माता रानी के लिए, तो इस तरह से बनाए जाते थे। आज मैं आपके साथ यही शेयर करूँगी कि देखिए किस तरह से हमारी हिमाचल में तो हमारे यहाँ पे सोलन डिस्ट्रिक्ट में तो तकरीबन सारे ही होता होगा शायद, हमारे तो यहाँ पे होता है, हर घर में ही होता है यहाँ पे। और बस देखिए ये जो है कितने अच्छे से देखिए फूल गए हैं, जबकि मैंने ना इसमें कोई भी सोडा वगैरह कुछ नहीं डाला है, क्योंकि इसको ना बस अच्छे से फेंटना होता है और जो गुड़ वाला पानी होता है ना उससे वैसे ही आटा थोड़ा सा फर्मेंट हो जाता है खुद ही। और बस यहाँ पे देखिए इस तरह से सारे के सारे मैं ये बना लूँगी और उसके बाद माता रानी को हम ये भोग लगाएँगे और माता रानी से यही प्रार्थना करूँगी मैं कि माता रानी सबके दुख दूर कीजिएगा और सबकी मन की इच्छाएँ पूरी हों। और जो ये कोरोना नामक महामारी हमारे देश में, पूरी दुनिया में अपना डेरा जमा के बैठी हुई है, ये जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और इसका कोई ना कोई पक्का जो है सलूशन निकल के आए। और लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं इससे। और ज़्यादातर ये है कि पुराने टाइम में भी एक बारी बोलते हैं कि जब 1920 में कभी आई थी इस तरह से ये, तो तब भी बोलते हैं कि माता रानी का ही कुछ ऐसा वरदान हुआ था कि जो ये बीमारी जो थी उस टाइम आई थी वो ठीक हो गई थी। मतलब वो दवाइयों से भी हुई होगी, जो डॉक्टर्स वगैरह हैं वो तो बोलेंगे कि दवाइयों से हुई है, बट जो यहाँ पे हमारी धार्मिक मान्यताएँ हैं उसके हिसाब से मैं बोल रही हूँ। तो देखिए मैंने आपको ना एक तोड़ के दिखाया कितने अच्छे से इसमें अंदर जाली आई हुई है बिना सोडा डाले भी, और बहुत अच्छे बने थे ये, बहुत ही टेस्टी सॉफ्ट थे। तो बस यहाँ पे उनको बनाने के बाद मैं थोड़ा धूप लग गई थी जलाने यहाँ पे। यहाँ पे मैंने कम्प्लीटली वॉइस ओवर ही दिया हुआ है क्योंकि सुबह के टाइम बच्चों का ऐसा मेला लगा होता है ना गाइज़, और जिस घर में बच्चे नहीं हैं, शोर नहीं है, वो घर भी कोई घर है तो मेरे हिसाब से। लेकिन फिर जो मेरे व्यूवर्स हैं उनको थोड़ा अजीब ना लगे, शोर ना लगे, इसलिए मैंने यहाँ पे वॉइस ओवर किया है। और अभी मैं चल पड़ी हूँ। देखिए मैंने थाली में जो गुलगुले हैं वो ले लिए हैं, धूप ले लिया है और साथ में पानी ले लिया है मैंने, बाकी कुछ नहीं लिया है। तो ऐसे ही चढ़ाते हैं इनको, जैसे घर से ही चढ़ा देते हैं हम। तो यहाँ पे हमारी जो छत है यहीं से चढ़ा देते हैं, तो यहीं से हमारे जो माता का मंदिर है वो दिख जाता है। तो बस यहीं से हम धूप दे देते हैं और यहीं से जो ये गुलगुले हमने बनाए हैं, यहाँ पे एक पत्थर जैसा है उसके ऊपर हम चढ़ाते हैं। यहाँ पे पहले से लेके ऐसे ही चढ़ाते हैं और अभी नया नहीं है कुछ भी इसमें। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ क्या हमारे रीति रिवाज है, किस तरह से किया जाता है। और बस अभी सुबह के टाइम ये सारा काम करके और खाना वगैरह बना के नाश्ता करके, आजकल देखिए जोई वगैरह कटाई का काम चला हुआ है, जौ वगैरह कट रहे हैं। जौ तो काट लिया हमने, जोई थोड़ी सी रहती थी और अभी थोड़ी गेहूँ भी रहती है और काटने को। तो बस थोड़ी देर के लिए मैं वहाँ चली गई थी। और उसके बाद आजकल ना मौसम भी कुछ ऐसा ही हो रहा है गाइज़, कभी धूप लग जाती है सुबह के टाइम इतनी तेज़ धूप और दिन में एकदम से बादल आ जाते हैं, मतलब सोच नहीं सकते आप कि कब मौसम कैसे बदल जाए और एकदम से बारिश शुरू हो जाती है। और इधर हम अभी तक अनाज भी इकट्ठा नहीं किया हुआ है सारा का सारा, काफ़ी टाइम लग रहा है क्योंकि बीच में कभी मौसम ख़राब हो जाता है, कभी बारिश हो जाती है। और इस टाइम जो है बहुत ज़्यादा रश होता है काम का, क्योंकि अभी लहसुन वगैरह निकला है तो बाकी जो नई फसल लगी हुई है उसका भी बहुत ज़्यादा काम होता है इस टाइम। तो देखिए यहाँ पे माता को मैंने चढ़ा दिए गुलगुले, साथ में थोड़ा सा पानी और यहाँ पे प्रार्थना करी।
तो गाइज़ अभी gulgule मैंने चढ़ा दिए हैं और बच्चों को भोग बांट लेती हूँ। जो माता के लिए बनाए थे वो सारे चढ़ा दिए हैं।
तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं तो बाद में आप भूल जाएंगे। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।
हाँ जी गाइज़, तो सुबह घर में खाना खुना बनाया, नाश्ता नुश्ता किया और जो भी मॉर्निंग का काम होता है बर्तन वगैरह धोए। उसके बाद मैं चली गई थी जोई काटने के लिए, जो जोई जो होते हैं ना। और यहाँ पे देखिए नीचे हमने ना यहाँ लेंटर पे ढोए हुए थे ये जो, और बादल जो है वो गरजने लग गए। तो ये देखिए इस तरह से कुन्नू लगा रहे हैं वहाँ पे। मम्मी भी गए हुए साथ में, पहले मैं थी गई हुई, लेकिन सार्थक लग गया ना रोने, तो फिर मैं यहाँ आ गई घर, क्योंकि अभी खेत से आई हूँ ना, तो बच्चे को मम्मी दिखती है ना तो बच्चा ऐसा होता है कि मम्मी आई है। तो यहाँ से दिखाती हूँ मैं आपको बैक कैमरा से, फ्रंट से भी दिख जाएगा वैसे तो। ये देखिए ये इस तरह से कुन्नू लगाया जाता है और इसको ना फिर ढक देंगे तरपाली से, किसी भी चीज़ से ढक देंगे यहाँ पे नीचे, और इस तरह से फिर सूखा रहता है अनाज। अभी ना गाने को ले जाने रखी है ये थ्रेशर में, तो जब तक वहाँ नहीं ले जाएंगे, क्योंकि थोड़े से रहते हैं अभी और जो काटने को, वैसे तो काफ़ी सारे रहते हैं, लेकिन जो ये एक खेत हमने लगाया था ना ये उसके हैं, तो इसको निकाल लेंगे हम, जितने जितने काटेंगे ना उतने उतने साथ साथ निकाल भी लेंगे। तो ऐसे लगाएंगे इसको और ढक देंगे अभी ऊपर से। अभी आपको मैं दिखाऊंगी, ये देखिए अभी लगा रहे हैं वहाँ पे। और अभी देखिए इसका कुन्नू लग चुका है ना, ये ऐसे ही लगाया टेम्परेली सा, और है कुप कुप लगाया, और अभी ऊपर से इसको ढक देंगे इससे। देखिए ये जो तरपाली होती है ना, इससे ढक देंगे इसको। हाँ जी अच्छा ठीक है देंगे।
और अभी यहाँ पे देखिए खुशी और यहाँ पे हमारे गांव की एक है, उनकी बेटी है ये, ये दोनों थे यहाँ पे। तो ये लग गए थे यहाँ पे मेरी हेल्प करने, मैं आ गई थी इसलिए घर ऊपर, सार्थक रो रहा था क्योंकि। तो इन्होंने यहाँ पे देखिए इसके ऊपर ढक दिया है इसको तरपाली से। तो ये जो घर में बनाते हैं ना हम तापड़, वही है, उनसे ढक देते हैं हम, जैसे टेम्परेरी। अभी थोड़ी सी ऐसी बूंदाबांदी सी लग रही थी, तो क्योंकि सूखा हुआ अनाज है ना, ये सूख के लाया है मतलब घर में, तो घर में गीला हो जाएगा। तो अब तो वैसे भी इतना ज़्यादा अनाज नहीं होता, पहले बहुत अनाज होता था, तो ये भी भीग गया अगर तो फिर क्या फ़ायदा। और साथ में ये मेरी नैना ना बहुत ज़िद कर रही थी गाइज़।
तो चलिए कर लिया हमने जौ को कवर। अभी देखिए ये टाइनी माइनी से इतने इतने से बच्चे क्या खाएगी ये नैना, ये देखो इसके लिए जिद कर रही है। ये देखिए इसमें अंगूर है अभी, अंगूर की तो इसमें हड्डियां भी नहीं बनी है अभी, मांस तो कहाँ से पड़ेगा,
है
कुछ नहीं है इसमें नैना अभी, ये बिल्कुल बिल्कुल चुन्नू मुन्नू, इतने छोटे छोटे चुन्नू, देखिए ये चुन्नू, इसको
मेरे को बड़ा दो बजे।
बड़ा नहीं, जिद नहीं करते, आ जाओ। हाँ जी बेटे।
तो बस गाइज़ आज के व्लॉग का एंड मैं यहीं पे कर रही हूँ, क्योंकि बहुत बड़ी वीडियो ना कोई भी नहीं देखता है। तो बस गाइज़ कल मिलूँगी आपसे एक और अच्छे से व्लॉग के साथ। बाय।